प्यारे बच्चों, पीजीटी के इतिहास विषय के अनुभवी शिक्षक श्री संतोष कुमार दास, जो plus two high school Gopikandar Dumka में पदस्थापित है, उनके द्वारा इतिहास विषय का परीक्षा उपयोगी प्रश्न दिया गया है, जो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहला क्वेश्चन है, तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखा गया है? तो ये जो लिखा गया है तुर्की भाषा में। दूसरा क्वेश्चन है, अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत किसानों से लगान के रूप में वसूली गई धनराशि का कितना भाग जमींदार अपने पास रखते थे? तो जमींदारों को किसानों से वसूले गए भू राजस्व की कुल रकम का दस बट्टा ग्यारह भाग कंपनी को देना था तथा एक बट्टा ग्यारह भाग स्वयं रखना था। तय की गई रकम से अधिक वसूली करने पर उसे रखने का अधिकार जमींदारों को दे दिया गया। तीसरा है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान लॉर्ड कैनिंग भारत के गवर्नर जनरल थे, जो 1856 से 1860 तक रहे। अगला है, चौरी चौरा घटना कब और यह किस राज्य में घटित हुई थी? तो चौरी चौरा कांड 4 फरवरी 1922 को ब्रिटिश भारत में तत्कालीन संयुक्त प्रांत वर्तमान में उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के चौरी चौरा में हुई थी, जब असहयोग आंदोलन में भाग लेने वाले प्रदर्शनकारियों का एक समूह पुलिस के साथ भिड़ गया था। पांचवा है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब और कहां पर हुई? तो 30 दिसंबर 1906 में ब्रिटिश भारत के दौरान ढाका मतलब वर्तमान में बांग्लादेश में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा का निर्माण किस उपलक्ष्य में किया था? तो बुलंद दरवाजे का निर्माण सम्राट अकबर ने गुजरात पर विजय प्राप्त करने की स्मृति में 1602 ईस्वी में करवाया। सातवां है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई? भारत छोड़ो आंदोलन द्वितीय विश्व युद्ध के समय 8 अगस्त 1942 को आरंभ किया गया था। अब यहाँ से आपका लघु उत्तरीय प्रश्न है, दीन इलाही से आप क्या समझते हैं? तो दीन इलाही पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर द्वारा एक सूची थी जिसमें सभी धर्मों के मूल तत्वों को डाला। इसमें प्रमुखता हिंदू एवं इस्लाम धर्म थे। अल्लाहू अकबर शब्द के अर्थ है अल्लाह मतलब ईश्वर महान है या अल्लाह ईश्वर सबसे बड़ा है। दो, दीन ए इलाही सही मायने, मायनों में धर्म न होकर एक आचार संहिता समान था। इसमें भोग, घमंड, निंदा करना या दोष लगाना वर्जित थे एवं इन्हें पाप कहा गया। दया, विचार, विचारशीलता और संयम इसके आधार स्तंभ थे। अगला क्वेश्चन है, संथाल और पहाड़ियों के बीच लड़ाई हल और कुदाल के बीच लड़ाई थी, सिद्ध कीजिए। तो पहाड़ियाँ लोगों की आजीविका तथा संथालों की आजीविका में अंतर विभिन्न उदाहरणों द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। पहाड़ियाँ लोग की खेती कुदाल पर आधारित है। ये राजमहल की पहाड़ियों के इर्द गिर्द रहते थे। वे हल को हाथ लगाना पाप समझते थे। वहीं दूसरी ओर संथाल हल की खेती यानी अस्थायी कृषि सीख रहे थे। ये गुजारिया पहाड़ियों की तलहटी में रहने वाले थे। पहाड़ियाँ लोग झूम खेती करते थे और जंगल के उत्पादों से अपना जीवों को उपार्जन करते थे। जंगल के छोटे से भाग में झाड़ियों को काट कर तथा घास फूस को जलाकर वे जमीन साफ कर लेते थे। राख की पोटाश से जमीन पर्याप्त उपजाऊ बन जाती थी। पहाड़ियाँ लोग उस जमीन पर अपने खाने के लिए विभिन्न प्रकार के दालें और ज्वार बाजरा उगाते थे। इस प्रकार वे अपनी आजीविका के लिए जंगलों और चरागाहों पर निर्भर थे, किंतु संथाल अपेक्षाकृत अस्थायी खेती करते थे। वे परिश्रमी थे और इन्हें खेती की समझ थी, इसलिए जमींदार लोग इन्हें नई भूमि निकालने तथा खेती करने के लिए मजदूरी पर रखते थे। तीसरा है, कृषि के अतिरिक्त शिकार व जंगल के उत्पाद पहाड़ियाँ लोगों की आजीविका के साधन थे। वे काठ कोयला बनाने के लिए जंगल से लकड़ियाँ एकत्रित करते थे। खाने के लिए महुआ नामक पौधे के फूल एकत्र करते थे। जंगल से रेशम के कीड़े के कोया एवं रौल एकत्रित करके बेचते थे। वहीं दूसरी ओर खाना बदोश जीवन को छोड़कर एक स्थान पर बस जाने के कारण संथाल अस्थायी खेती करने लगे थे। वे बढ़िया तंबाकू और सरसों जैसे वाणिज्यिक फसलों को उगाने लगे थे। परिणाम स्वरूप उनकी आर्थिक स्थिति उन्नत होने लगी और वे व्यापारियों एवं साहूकारों के साथ लेन देन भी करने लगे। पहाड़ियाँ लोग उन मैदानी भागों पर बार बार आक्रमण करते रहते थे जहाँ किसानों द्वारा एक स्थान पर बसकर अस्थायी खेती की जाती थी। इस प्रकार मैदानों में रहने वाले लोग प्रायः पहाड़ियाँ लोगों के आक्रमणों से भयभीत रहते थे, किंतु संथाल के लोगों के जमींदारों और व्यापारियों के साथ संबंध प्रायः मैत्रीपूर्ण होते थे। वे व्यापारी और साहूकारों के साथ लेन देन भी करते थे। दसवां है, लॉर्ड डलहौजी की राज्य अपहरण नीति क्या थी? तो व्यपगत का सिद्धांत या हड़प नीति जो है वो पैतृक वारिस के न होने की स्थिति में सर्वोच्च सत्ता कंपनी के द्वारा अपने अधीनस्थ क्षेत्रों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने की नीति व्यपगत का सिद्धांत या हड़प नीति कहलाती थी। यह परम सत्ता के सिद्धांत का उप सिद्धांत था, जिसके द्वारा ग्रेट ब्रिटेन ने भारतीय उपमहाद्वीप के शासन के रूप में अधीनस्थ भारतीय राज्यों के संचालन तथा उनके उत्तराधिकार के व्यवस्थापन का दावा किया। ग्यारह है, भारत छोड़ो आंदोलन के कारण बताएं। तो पहला कारण है आंदोलन का तत्कालीन कारण क्रिप्स मिशन की समाप्ति, मिशन के किसी अंतिम निर्णय पर ना पहुंचना था। दूसरा था द्वितीय विश्व युद्ध में भारत का ब्रिटिश को बिना शर्त समर्थन करने की मंशा को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा सही ना समझा जाना। तीसरा है ब्रिटिश विरोधी भावना तथा पूर्ण स्वतंत्रता की मांग से भारतीय जनता के बीच लोकप्रियता हासिल कर ली थी। चौथा, अखिल भारतीय किसान सभा, फॉरवर्ड ब्लॉक आदि जैसे कांग्रेस से संबंध विभिन्न निकायों के नेतृत्व में दो दशक से चल रहे जन आंदोलनों ने इस आंदोलन के लिए पृष्ठभूमि निर्मित कर दी थी। पांचवा है द्वितीय विश्व युद्ध के परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था की स्थिति काफी खराब हो गई थी। और लास्ट क्वेश्चन है मुगल मनसबदारी व्यवस्था से आप क्या समझते हैं? तो फारसी में मनसबदार का अर्थ है मनसब मतलब पद या श्रेणी रखने वाला। मुगल साम्राज्य में मनसब से तात्पर्य उन पदस्थिति से था जो बादशाह अपने पदाधिकारियों को प्रदान करता था। मनसब दो प्रकार के होते थे, जात और सवार। मनसब की प्रथा का आरंभ सर्वप्रथम अकबर ने सन 1575 में किया। मनसबदारी प्रणाली मुगल काल में प्रचलित एक प्रशासनिक प्रणाली थी जिसे अकबर ने आरंभ किया था। मनसब मूलतः अरबी शब्द है जिसका अर्थ पद या रैंक है। मनसब शब्द शासकीय अधिकारियों तथा सेनापतियों का पद निर्धारित करता था। सभी सैन्य तथा असैन्य अधिकारियों की मनसब निश्चित की जाती थी जो अलग-अलग हुआ करती थी। मनसब के आधार पर अधिकारियों के वेतन और भत्ते निर्धारित होते थे। तो बच्चों, ये श्री संतोष कुमार दास जो पीजीटी हिस्ट्री के शिक्षक हैं उनके द्वारा दिया गया है, आपके लिए उपयोगी हो सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।